Kabaddi World Cup आखिरी बार हमने साल 2016 में देखा था, लगभग आठ साल पहले। ये बहुत ही लंबा समय बीत चुका है Kabaddi World Cup को हुए। गुड न्यूज़ आप सभी के लिए ये है कि इंटरनेशनल कबड्डी फेडरेशन के लेटेस्ट कैलेंडर में ये मेंशन किया गया है कि हमें अगले साल के पहले महीने में Kabaddi World Cup देखने को मिलेगा। Amateur kabaddi federation of India जो कि इंडियन टीम की गवर्निंग बॉडी है कबड्डी में, उन्होंने हाल ही में 36 प्लेयर्स की लिस्ट पब्लिश की है जो इंडियन टीम कोचिंग कैंप का हिस्सा हो गए। किस लिए? अपकमिंग International Kabaddi Events की तैयारी के लिए। अब मैं इन डेप्थ नहीं जाऊंगा, मैंने दोनों पे ही डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना रखा है। अगर आपको और डिटेल में जानना है तो आप चैनल पे जाके देख सकते हो या फिर वीडियो के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देने वाला हूँ। सो ओवरऑल तैयारी शुरू हो चुकी है और आइए इस वीडियो में बनाते हैं Team India की strongest and balance squad for upcoming international kabaddi events. ये वीडियो तीन पार्ट्स में होने वाला है। सबसे पहले मैं अपनी Team India की स्क्वाड बताने वाला हूँ जिससे मैं सिलेक्ट करूंगा, कोई से भी प्लेयर्स को मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। फिर एक alternate squad भी जानेंगे, जो प्लेयर्स को मैंने सिलेक्ट किया है उनको ना सिलेक्ट करके कैसे Team India की स्क्वाड बनती है। एंड आखिरी में जो 36 प्लेयर्स का लिस्ट आया है उस लिस्ट के अकॉर्डिंग क्या Team India की 12 मेंबर की स्क्वाड बन सकता है वो भी हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले मेरी Team India की स्क्वाड क्या होगी वो जान लेते हैं। एक ही ऑलराउंडर को मैंने सिलेक्ट किया है, वो है aslam inamdar. काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाते हैं, बेहतरीन ऑलराउंडर है, लेफ्ट रेडर है। 23 मैचेस में 142 raid points and 26 tackle points इन्होंने pro kabaddi सीजन 10 में परफॉर्मेंस दिया था एंड पीकेएल 10 के विनिंग कैप्टन भी है, तो जरूर इनको टीम में सिलेक्ट तो मैं करने ही वाला था। एंड रेडर्स यहाँ पे मैंने चार सिलेक्ट किए हैं। सबसे पहले arjun deshwal जो कि राइट रेडर है, क्या ही परफॉर्मेंस इन्होंने पीकेएल 10 में दिया था। 23 मैचेस में 276 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था। दूसरे यहाँ पे pawan sehrawat हो गए, Indian kabaddi team के कप्तान, राइट रेडर एंड इनका भी सीजन काफी अच्छा गया था। 21 मैचेस में 202 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था। मेरे तीसरे रेडर naveen kumar हो गए जो कि राइट रेडर है, पीकेएल 10 में इंजर्ड हो गए थे लेकिन छह ही मैचेस खेले, 71 रेड पॉइंट स्कोर किए। एंड क्वेश्चन होगा क्या इंजरी से अभी तक रिकवर कर पाएगी नहीं कर पाए, तो अभी रिसेंट के फोटोज में यही दिख रहा है कि अभी भी रिकवर कर रहे हैं लेकिन पूरी तरह अभी भी रिकवर नहीं हुए। तो उम्मीद करते कि जब भी इंटरनेशनल मैचेस हो गए उस समय तक naveen kumar सिलेक्शन के लिए अवेलेबल हो गए। फिर अगले प्लेयर आशु मलिक होने वाले। पीकेएल 10 से पहले आशु मलिक को कोई भी नहीं सिलेक्ट करता, लेकिन जिस तरीके से इन्होंने परफॉर्मेंस दिखाया, जिस तरीके से इन्होंने जिम्मेदारी ली, कप्तानी की एंड टीम को एलिमिनेटर तक ले गए, काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। राइट रेडर है, 23 मैचेस में 276 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। तो ये चार रेडर्स है, arjun deshwal, pawan sehrawat, naveen kumar, आशु मलिक एंड चारों के चारों ही रेडर्स राइट रेडर्स है। एंड ये कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है लेकिन तभी भी मैंने चार रेडर्स को, राइट रेडर्स को सिलेक्ट किया है, अच्छा दिख रहा है इसलिए मैंने इन्हीं प्लेयर्स को सिलेक्ट किया। अब डिफेंस की बात करते हैं, राइट कवर में कौन से दो डिफेंडर्स हो सकते हैं। सबसे पहले मेरे सुरजीत सिंह होने वाले हैं। ऑफकोर्स इनको टीम में सिलेक्ट करना होगा, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है इनके पास एंड परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा इन्होंने दिया था पीकेएल टेन में 21 मैचेस में 56 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। एंड दूसरे राइट कवर के डिफेंडर हो गए सुनील कुमार, जो कि 23 मैचेस में 55 टैकल पॉइंट स्कोर किया एंड ऑफकोर्स इनको भी सिलेक्ट करना पड़ेगा, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है एंड कप्तानी भी काफ़ी अच्छा कर लेते हैं। लेफ्ट कवर के भी दो डिफेंडर्स मैंने पिक किए हैं। सबसे पहले परवेज भैंसवाल जो कि आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, लेकिन सुनील कुमार को सिलेक्ट किया तो परवेज भैंसवाल मेरे ड्रीम टीम में ऑफकोर्स होने वाले हैं। पंद्रह मैचेस में आठ टैकल पॉइंट्स स्कोर किया, लेकिन पीके नाइन इनका काफी अच्छा गया था तो परवेज भैंसवाल। एंड अगर आपको इनफॉर्म लेफ्ट कवर डिफेंडर चाहिए तो जयदीप दहिया को मैंने सिलेक्ट किया है। 23 मैचेस में 68 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, हर सीजन में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं एंड लेफ्ट कवर पोजीशन के one of the best Indian defender Jaideep Dahiya है। कॉर्नर डिफेंडर्स की बात करते हैं तो राइट कॉर्नर पे सबसे पहले मेरे सागर राठी होने वाले एंड एक लोते ही राइट कॉर्नर के डिफेंडर्स हो गए मेरे स्क्वाड में, बिकॉज और भी सारे अल्टरनेट है, लेकिन मैं सागर राठी के साथ जा रहा हूँ। 18 मैचेस में 66 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया एंड ये कह सकते हैं कि इंडियन कबड्डी में one of the best right corner position का डिफेंडर कोई है तो वो है सागर राठी। लेफ्ट कॉर्नर के दो डिफेंडर्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले अंकुश राठी, दो ही pro kabaddi का सीजन खेले एंड क्या ही खेले हैं। 22 मैचेस में 70 टैकल पॉइंट्स इन्होंने पीकेएल 10 में स्कोर किया था एंड इनके साथ रह गए सुमित सांगवान, इनका भी परफॉर्मेंस काफी अप हुआ है। 22 मैचेस में 61 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है। तो ये दो मेरे लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर हो गए। तो ओवरऑल जो मेरी टीम है वो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। एक ऑलराउंडर aslam inamdar, चार raiders Arjun Deshwal, Pawan Sehrawat, naveen Kumar, Ashu Malik, right cover के सुरजीत सिंह, सुनील कुमार, लेफ्ट कवर के परवेश, जयदीप दहिया, राइट कॉर्नर पे सिर्फ एक ही Sagar Rathi and left corner के दो players Ankush Rathi and Sumit Sangwan. And आपको कैसा लग रहा है स्क्वाड? स्ट्रॉन्ग तो लग रहा है, लेकिन आप बैलेंस्ड की बात की जाए तो रेडिंग लाइनअप में उस हिसाब का मैं एग्री कर रहा हूं कि बैलेंस नहीं है। लेफ्ट रेडर्स भी अगर एक दो और पिक होते तो अच्छा दिखता, लेकिन ओवरऑल मुझे टीम ये जो है वो काफी अच्छा दिख रहा है। अब फटाफट यहाँ पे alternate squad भी बना लेते हैं। क्या इस प्लेयर्स के अलावा क्या Team India की स्क्वाड बन सकती है? एक ऑलराउंडर मैंने पिक किया है जो कि यहाँ पे नरेंद्र कंडोला हो गए। Left raider rate 186 raid point score किया, नो टैकल पॉइंट्स भी था, तो काफी अच्छा परफॉर्मेंस इनको मैं पिक करने वाला हूँ। चार रेडर्स की बात की जाए तो चार रेडर्स pardeep narwal हो गए, सचिन तंवर हो गए, मोहित गोयत हो गए एंड maninder singh हो गए। pardeep narwal left raider 122 raid points इन्होंने स्कोर किया पीकेएल 10 में। सचिन तंवर राइट रेडर 171 रेड पॉइंट्स एंड साथ ही में तेरह टैकल पॉइंट्स भी स्कोर किया। Mohit Goyat right raider 122 raid points and 29 tackle points इन्होंने स्कोर किया। Maninder Singh right raider 21 matches में 197 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। कवर डिफेंडर्स की बात की जाए तो मेरे कवर डिफेंडर्स हो गए Mohit Nandal, Abinesh Nadarajan and Vishal Lathar. Mohit Nandal and Abinesh Nadarajan right cover के डिफेंडर एंड लेफ्ट कवर के पोजीशन पे मैं सिर्फ एक ही डिफेंडर को पिक कर रहा हूँ जो कि यहाँ पे विशाल लाथर हो गए। यहाँ पे संकेत सावंत का भी ऑप्शन है लेकिन मैं विशाल लाथर के साथ जा रहा हूँ, एक्सपीरियंस इनके पास है काफी ज्यादा। एंड कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो मैंने यहाँ पे कृष्ण धुल, योगेश दहिया, अंकित जागलान एंड साहिल गुलिया को पिक किया है। Krishan and Yogesh right corner के defenders, Ankit and Sahil left corner के डिफेंडर्स एंड चारों ही डिफेंडर्स ने पीकेएल टेन में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, 50 प्लस टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। तो ये है अल्टरनेट Team India की स्क्वाड जो मैंने पहले सिलेक्ट किया था, वो प्लेयर्स नहीं, उसके अलावा तो आप देख सकते हो नरेंद्र कंडोला, प्रदीप, सचिन, मोहित, मनिंदर। डिफेंडर्स में मोहित, अभिनेश नटराजन, विशाल, कृष्ण, योगेश, अंकित एंड साहिल। एंड आप ये कह सकते हो कि ये स्क्वाड भी Team India की काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हमें देखने को मिल रहा है। अब वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ आईपीएल का सीजन एंड होने वाला है एंड आने वाले मैचेस बहुत ही ज्यादा क्रूशियल हो गए अगर आप आईपीएल को फॉलो कर रहे हो। एंड अगर आपको आईपीएल के मैचेस के प्रेडिक्शन चाहिए बेस्ट एक्यूरेसी के साथ तो आप Raja cricket analyst Telegram channel को चेकआउट कर सकते हो, वहां पे आपको आईपीएल के मैचेस के प्रेडिक्शन बिल्कुल फ्री में देखने को मिल जाएगा। तो आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैं आपको दे देने वाला हूँ, जाइए एंड फटाफट Raja cricket analyst Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए ऐसे ही फ्री में प्रेडिक्शन जानने के लिए। अब हम आ चुके हैं सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट की तरफ। क्या हो सकती है Team India की स्क्वाड जो 36 प्लेयर्स की जो लिस्ट आया था वो 36 प्लेयर्स का लिस्ट तो मैं आपको बताने वाला नहीं हूँ, वो वीडियो में अच्छे से मैंने बात किया था, आप वो वाला वीडियो बाद में देख सकते हो। ऑलराउंडर एक यहाँ पे पिक हो गए मेरे अकॉर्डिंग, जो कि यहाँ पे aslam inamdar है, डेफिनेटली इनको सिलेक्ट करना होगा, इनके पास इंटरनेशनल का भी एक्सपीरियंस है एंड परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा दे रहे हैं। रेडर्स की बात की जाए तो रेडर्स पिक हो गए pawan sehrawat, arjun deshwal, आशु मलिक, नरेंद्र कंडोला, ये चार रेडर्स यहाँ पे मुझे लगता है कि पिक हो गए, जिसमें Narendra Kandola left raider and Aslam Inamdar भी लेफ्ट रेडर का ऑप्शंस यहाँ पे मिल रहा है। तो वैरायटी काफी ज्यादा है लेफ्ट एंड राइट रेडर का। एंड जो सिलेक्ट नहीं हुए वो यहाँ पे आकाश शिंदे, विनय, राकेश, संदीप एंड गुमान सिंह के भी ऑप्शन है, लेकिन मैं ये चार रेडर्स के साथ जा रहा हूँ। राइट कवर पोजीशन की बात की जाए तो यहाँ पे सुरजीत सिंह एंड मोहित नांदल हो गए एंड लेफ्ट कवर पे मैंने पिक किया है जयदीप दहिया को। तो राइट कवर पे और भी ऑप्शंस थे 36 प्लेयर्स के लिस्ट में, जिसमें अभिनेश भी थे, मयूर कदम भी थे, लेकिन मैंने सुरजीत एंड मोहित नांदल को पिक किया है। एंड लेफ्ट कवर में संकेत महेंद्र एंड अरकम शेख का ऑप्शन था, अरकम शेख तो ऑलराउंडर है, लेकिन मैं यहाँ पे जयदीप दहिया के साथ जा रहा हूँ। एंड कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो राइट कॉर्नर पे नितेश कुमार, कृष्ण धुल को मैंने पिक किया है एंड लेफ्ट कॉर्नर पे मैंने सुमित सांगवान एंड अंकित जागलान को पिक किया है। राइट कॉर्नर में गौरव खत्री एंड राहुल सेतपाल का भी ऑप्शन था, लेफ्ट कॉर्नर पे जितेंद्र एंड सुरेंद्र का भी ऑप्शन था, लेकिन मैंने इन चार कॉर्नर डिफेंडर्स को पिक किया है। तो आप देख सकते हो 36 प्लेयर लिस्ट के अकॉर्डिंग मेरे हिसाब से ये Team India की अब पॉसिबल स्क्वाड बनेगा। अगर इसके अकॉर्डिंग बनाया जाए तो aslam inamdar, pawan sehrawat, arjun deshwal, आंसू मलिक, नरेंद्र कंडोला, सुरजीत सिंह, मोहित नांदल, जयदीप दहिया, नितेश कुमार, कृष्ण धुल, सुमित सांगवान एंड अंकित जागलान। तो तीन स्क्वाड यहाँ पे मैंने वीडियो में आपको बता दिया, दो मैंने अपने हिसाब से बताया एंड तीसरा मैंने उस लिस्ट के अकॉर्डिंग पिक किया है। अब आपको क्या लगता है कौन सा स्क्वाड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपको दिख रहा है एंड आप भी अपना 12 मेंबर का Team India का स्क्वाड कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। कोई से भी प्लेयर्स को आप पिक कर सकते हो। तो मैं सभी के कमेंट्स यहाँ पे रीड करने वाला हूँ, तो आप अपनी स्क्वाड कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो। एंड आप सभी के मन में एक क्वेश्चन भी उठेगा कि pardeep narwal, maninder singh, naveen kumar कहाँ है 36 प्लेयर्स के लिस्ट में, क्या वो सिलेक्ट नहीं हुए? तो आंसर है जी हाँ, वो तीनों ही प्लेयर्स को सिलेक्ट नहीं किया है। तो क्या वो कमबैक नहीं करेंगे कैंप में? ये एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन होगा एंड इसका आंसर मैंने इस वीडियो में ऑलरेडी दे दिया है। आपने अभी तक ये वाला वीडियो नहीं देखा है तो क्लिक करके आप इस वाले वीडियो को देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ उसी वीडियो में। Thanks for watching.